हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं You Like Electronics. और दोस्तों यहाँ पे एक होम थिएटर देख सकते हैं। इसको आप टावर होम थिएटर नहीं बोल सकते हो, ये क्यूब के आकार का है तो क्यूब होम थिएटर बोल सकते हो। और इसका जो कंपनी है Tunepro करके है, लेकिन इसका जो बिल्ड क्वालिटी दोस्तों काफ़ी अच्छा है। और इसका सैटेलाइट जो है यहाँ पे चार स्पीकर दिए गए हैं, बाकी जो सबवूफर है वो भी काफ़ी तगड़ा लगा हुआ है। यहाँ पे देख सकते हैं ये आठ इंच का ये सबवूफर यूज किया गया है और ये बिल्कुल डेड कंडीशन में है। तो इसको किस प्रकार से रिपेयर करेंगे वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो आइए इसके हम बैक साइड को ओपन करके और फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि ये आखिर डेड क्यों हुआ। यहाँ पे देखिए मैंने ऑलरेडी इसमें से स्क्रू निकाल लिया था ताकि वीडियो लंबा ना बने। यहाँ पे ओपन करने के बाद यहाँ पे देखिए ये बोर्ड मुझे कुछ इस प्रकार से ही पहले मिला, ये यहाँ से निकला हुआ था और ट्रांसफार्मर भी जो है ये खुला हुआ था। देखिए यहाँ पे जो एक नट लगा हुआ है यहाँ पे, ये ट्रांसफार्मर के लिए है, तो यहाँ से ये निकल गया है। और बाकी यहाँ पे बोर्ड भी इस जगह से हटा हुआ है। बोर्ड यहाँ पे ये जो स्क्रू देख सकते हैं कि यहाँ पे है और एक यहाँ पे, तो इस पे ये हमारा एम्पलीफायर बोर्ड लगा हुआ है जो कि निकला हुआ है। तो सबसे पहले हम इसको ये चेक करेंगे कि जो मेन वायर है, यहाँ पे मेन वायर देख सकते हैं, अलग से भी इसको रिपेयर किया गया है, बहुत ही गलत तरीका से इसको रिपेयर किया गया है। यहाँ पे देखिए इंसुलेशन भी अच्छे तरीक़ा से नहीं किया गया। यहाँ पे देखिए स्विच भी ऐसे ही है, इसमें करंट भी लग सकता है। तो जब भी आप इसका काम करें, जैसे मेन पावर सप्लाई का हो गया, तो यहाँ पे आप अच्छे तरीक़ा से काम करें क्योंकि यहाँ पे स्विच लगा होता है और स्विच में पावर सप्लाई जो आप दोगे 220 वोल्ट तो यहाँ पे आएगा और यहाँ पे जब टच करोगे तो आपको करंट भी लग सकता है, तो यहाँ पे आप ध्यान रखें, ठीक है। तो सबसे पहले तो इसको मैं ऐसे ही रहने देता हूँ और इसमें पावर सप्लाई दूंगा और ये चेक करूँगा कि हमारा जो 220 वोल्ट है इसमें आ रहा है कि नहीं आ रहा है। उससे पहले आपको स्विच को चेक कर लेना है मल्टीमीटर से। स्विच चेक करने के लिए मल्टीमीटर को कॉन्टिन्यूटी वाले को पॉइंट कर लेंगे इस प्रकार से। इसके बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कॉन्टिन्यूटी बना रहा है और ये जो दोनों स्विच है हमारे, इस दोनों पे लगाना है इसको। तो स्विच हमारा बिल्कुल सही है। मैं यहाँ पे इसको ऑफ कर देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे भी कंटिन्यूटी नहीं बना रहा है और जैसे मैं इसको ऑन कर दूंगा यहाँ पे ये बना रहा है। तो इसमें भी हल्का सा प्रॉब्लम है, कभी पकड़ता है कभी छोड़ता है, लेकिन इतना भी ख़राब नहीं है। देखिए उसके बाद हमें ये चेक करना है कि ये जो हमारा ट्रांसफार्मर है, जो प्राइमरी कॉइल है जिसमें हम 220 वोल्ट एसी सप्लाई देते हैं, वो हमारा कॉइल सही है कि नहीं है।
तो देखिए यहाँ पे एक तो वायर हमारा स्विच में ही लगा हुआ है और दूसरा जो वायर लगा हुआ है मेन वायर के ग्रीन कलर पे लगा हुआ है। तो यहाँ पे देखिए ये यहाँ पे ग्रीन कलर है और ये ऑरेंज कलर है। तो ऑरेंज कलर को हम छोड़ देंगे और ग्रीन कलर को हम ले लेंगे। तो एक तो ग्रीन कलर पे रखना है, उसके बाद देखिए ग्रीन कलर वाला हमारा यहाँ पे आ रहा है तो ग्रीन वाले को यहाँ पे हो गया, उसके बाद इस पे लगाना है, ये दोनों वायर हमारा आ जाएगा। यहाँ पे हम चेक कर लेंगे तो यहाँ पे देखिए बीप का साउंड तो नहीं आएगा, लेकिन कुछ रीडिंग इसमें बताएगा, ठीक है। अगर नहीं बताता तो प्राइमरी कॉइल खराब रहता। तो यहाँ पे देखिए बिल्कुल ओके है, मतलब ये जो हमारा प्राइमरी सेक्शन है ये बिल्कुल ओके है। उसके बाद हम सेकेंडरी को चेक करेंगे और इसका जो प्रॉब्लम मैंने आपको बताया था कि ये बिल्कुल डेड है, तो सबसे पहले तो आपको ट्रांसफार्मर ही और मेन वायर और स्विच को ही चेक करना है, उसके बाद ही आगे आपको बढ़ना है, ठीक है। तो यहाँ तक तो ठीक है, उसके बाद मैं आगे चेक करूँगा। अभी मैं इसमें पावर सप्लाई नहीं दूंगा, अभी बिना पावर सप्लाई के भी आप चेक कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे देखिए ये जो हमारा सप्लाई वाला वायर है तो इसको हम चेक कर लेंगे। तो ब्लू कलर का जीरो होता है क्योंकि यहाँ पे सेंटर से निकला हुआ है, कोई सा भी कलर हो सकता है। जो सेंटर से निकलेगा वो हमारा जीरो हो गया, बाकी साइड वाला दोनों बारह और बारह हो गया। तो यहाँ पे हम चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये रीडिंग बता रहा है, लेकिन इसमें बीप का साउंड नहीं आ रहा है। तो इसमें बीप का साउंड आना चाहिए। मैं एक बार इसको बोर्ड से निकाल कर चेक कर लेता हूँ। मैं एक बार आपको फिर से चेक करके दिखा देता हूँ। इसमें किसी भी प्रकार का कंटिन्यूटी नहीं बना रहा है, मतलब इसमें जो कनेक्शन होगा इसका कुछ लगा होगा, इसी वजह से ऐसा रीडिंग आ रहा है, लेकिन इसको कंटिन्यूटी बताना चाहिए। तो आइए इस ट्रांसफार्मर को देखते हैं कि आखिर ये रिपेयर कहाँ से होगा। तो ये हमारा सेकेंडरी है, ये इजीली रिपेयर हो सकता है। तो मैं आपको इस बॉडी से बाहर निकाल कर और अच्छे तरीका से इसका रिपेयर करना बताऊंगा। तो मैं यहाँ पे सप्लाई को कट कर लूँगा। तो यहाँ पर मैंने सप्लाई को कट कर लिया है और इस ट्रांसफार्मर को इसके बॉडी से बाहर निकाल कर अलग कर लेता हूँ। यहाँ पर मैंने ट्रांसफार्मर को निकाल लिया है और एक बार मैं आपको फिर से चेक करके दिखा देता हूँ कि इसमें कंटिन्यूटी नहीं आ रहा है। सेकेंडरी वाले पे रीडिंग आ रहा है, इस पे कंटिन्यूटी आना भी नहीं चाहिए, ठीक है। इसमें कुछ शो करेगा, लेकिन यहाँ पे किसी भी प्रकार का कंटिन्यूटी नहीं बना रहा है सेकेंडरी में, जो कि बनाना चाहिए इसको, ठीक है। देखिए यहाँ पे कंटिन्यूटी नहीं बना रहा है। तो यहाँ पे हम एक बार चेक कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो इसका वायर कनेक्ट होता है यहाँ से भी कभी-कभी फॉल्ट होता है।
ये हमारा सेकेंडरी का बारह जीरो बारह यहाँ से जो लुप निकलता है इस वायर्स के थ्रू तो यहाँ पे कनेक्टेड होता है। तो कभी-कभी क्या होता है कि इसमें अच्छे से कनेक्ट नहीं हो पाने के कारण ये आउटपुट नहीं दे पाते हैं। तो मैं यहाँ पे इस वायर पे ही डायरेक्ट मल्टीमीटर को चेक कर लूँगा। ये जो वायर होता है एल्युमिनियम का, उस पर टच करके कंटिन्यूटी चेक कर लूँगा। देखिए यहाँ पे कंटिन्यूटी बिल्कुल बना रहा है, देखिए, और इस वायर पे आपको नहीं बता रहा था। अब हो सकता है कि मैंने इसको टच किया हो तो यहाँ पे ये कंटिन्यूटी बता सकता है, लेकिन देखिए अभी भी इस पे कंटिन्यूटी नहीं बता रहा है और यहाँ पे बता रहा है। यहाँ पे देखिए ये वायर यहाँ से अच्छे से कनेक्टेड नहीं है, देखिए यहाँ पे बिल्कुल ओके है। ठीक है, मैं आपको इसमें पावर सप्लाई देता हूँ, उसके बाद मैं आपको चेक करके यहाँ पे दिखाता हूँ। और मैं यहाँ पे वोल्टेज को चेक करता हूँ। तो मल्टीमीटर को एसी वाले पे पॉइंट कर लेंगे जहाँ पे 200 होता है। उसके बाद यहाँ पे हम चेक कर लेंगे कि बारह जीरो बारह आउटपुट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे हमारा वोल्ट बिल्कुल आ रहा है, यहाँ पे आ रहा है तेरह दूना छब्बीस, यहाँ पे वोल्ट आना चाहिए, सत्ताईस वोल्ट आ रहा है। ठीक है, देखिए तेरह जीरो तेरह वोल्ट। यहाँ पे क्या होता है कि इनपुट में ज़्यादा वोल्ट मिलता है इसलिए आउटपुट ज़्यादा मिल पाता है। तो यहाँ पे बिल्कुल ओके है और यहाँ पे भी नहीं बताएगा यहाँ पे, क्योंकि वायर जो है अच्छे से कनेक्ट नहीं हो पा रहा है। काफ़ी दिन होने के कारण जो है इस प्रकार का दिक्कत आने लगता है। यहाँ पे देखिए अब ये हमारा यहाँ पे शो कर रहा है, यहाँ पे अब शो कर रहा है। तो आपको ऐसा नहीं करना है, ठीक है, कि अब ये कर रहा है तो इसको हम ऐसे ही पैक कर देंगे। आपको इस वायर को यहाँ से निकाल के और नए वायर को फिर से लपेटना है। इसी वायर को आप यूज में ले सकते हो, लेकिन पहले जो यहाँ पे वायर लगा हुआ था, जैसे ये देखिए ये जो लगा हुआ था उसको हटाकर फिर से आपको अच्छे तरीक़ा से साफ करके इसको लगाना है। तो मैं यहाँ पे इसको हटा लेता हूँ। इस प्रकार से आपको हटा लेना है और जो वायर इसमें लगा हुआ है उसी को मैं यूज में ले लूँगा। जैसे देखिए यहाँ पे मैं एक वायर को आपको कनेक्ट करके दिखाता हूँ। यहाँ पे टेप लगा होता है, देखिए यहाँ पर मैं इसको निकाल लेता हूँ।
इस प्रकार से निकालने के बाद यहाँ पे देखिए थोड़ा इसमें ब्लैक ब्लैक हो गया है, इसको इस प्रकार से कट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद इसके अंदर से जो नया वाला वायर आएगा इस प्रकार से देखिए, ये जो हमारा नया वाला वायर आएगा इसको थोड़ा साफ कर देंगे यहाँ पे इस प्रकार से। इस प्रकार से करने के बाद थोड़ा इसको भी हम इस प्रकार से साफ कर लेंगे। और जिस प्रकार से इसमें वायर लपटा हुआ था उस प्रकार से ही इसमें वायर को लपेट देंगे। इस प्रकार से आपको लपेट देना है। यहाँ पे ये हो चुका है। और जो फालतू का वायर है इसको थोड़ा मैं कट कर दूंगा और इस प्रकार से फिर से इसको मोड़ दूंगा, ठीक है। इस प्रकार से इसको फिर से मोड़ कर हमें इसी बीच में इसको लेकर इस प्रकार से बिठा देना है। यहाँ इस प्रकार से लगा देना है। ठीक इसी तरीका से मैं इस दोनों वायर को भी साफ करके फिर से लगा देता हूँ। तो आइए इसको साफ करके लगा देते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे तीनों वायर को अच्छे तरीक़ा से साफ करके लगा दिया है। और यहाँ पे देखिए मैं कंटिन्यूटी आपको चेक करके दिखा देता हूँ। पहले कंटिन्यूटी नहीं आ रहा था, अब इसमें कंटिन्यूटी आएगा। यहाँ पे इस वायर के थ्रू इसमें कंटिन्यूटी आएगा। फिर से यहाँ पे जीरो वाले पे मैं लगा दूंगा और यहाँ पे देखिए यहाँ पे भी आ रहा है और यहाँ पे भी आ रहा है। तो ये हमारा बिल्कुल अच्छे तरीक़ा से काम करने लगा है। और फिर से मैं यहाँ पे टेप को अच्छे तरीक़ा से लगाकर इसको पैक कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे इस प्रकार से हो चुका है। तो एक बार मैं आपको फिर से चेक करके दिखा देता हूँ इसमें पावर सप्लाई देकर। पावर सप्लाई मैंने दे दिया है और यहाँ पे ये स्पार्क करेगा। यहाँ पे देखिए तो ये हमारा ट्रांसफार्मर बिल्कुल ओके हो गया है और यहाँ पे स्पार्क भी कर रहा है। तो आप ऐसे घर पे ट्राई ना करें, मैं यहाँ पे आपको ऐसे चेक करके दिखा देता हूँ, ठीक है। तो ये हमारा बिल्कुल ओके हो गया है। तो आइए मैं यहाँ पे इसको हटा लेता हूँ और उसके बाद इसके बैक साइड में अच्छे तरीक़ा से पहले मैं माउंट करूँगा और उसके बाद आगे का प्रॉब्लम इसमें चेक करूँगा। मैं यहाँ पे इसको हटा लेता हूँ बैक साइड में, थोड़ा मुझे वायरिंग करने में प्रॉब्लम हो रही है तो मैं यहाँ पे इसको कट कर लेता हूँ।
इसको मैं साइड में कर लेता हूँ और इस बोर्ड पे मैं इस ट्रांसफार्मर को कनेक्ट करूँगा और उसके बाद ये चेक करूँगा कि हमारा जो आगे पैनल लगे होते हैं उसमें सप्लाई आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो मैं यहाँ पे इसको पहले लगा के चेक कर लेता हूँ कि आगे आखिर प्रॉब्लम फिर मुझे क्या मिलता है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे इस ट्रांसफार्मर को लगा दिया है और इसमें मैं फिर से सप्लाई देकर और चेक करता हूँ कि इसमें पावर सप्लाई आ रहा है कि नहीं आ रहा है।
FM mode.
तो दोस्तों यहाँ पे आपने देखा कि इसमें जो प्रॉब्लम था ट्रांसफार्मर के सेकेंडरी वाले वायर में ही था, जिससे बारह जीरो बारह आउटपुट नहीं कर पा रहा था। तो आपके पास भी अगर एम्पलीफायर हो या टावर होम थिएटर हो या किसी भी प्रकार का एम्पलीफायर हो, अगर वो डेड कंडीशन में है, पावर सप्लाई नहीं आ रहा है, तो आप इसी प्रकार से स्टेप बाय स्टेप इसको चेक कर सकते हैं। सबसे पहले आपको मेन वायर चेक करना है, उसके बाद स्विच चेक करना है, उसके बाद प्राइमरी वायर चेक करना है, उसके बाद सेकेंडरी चेक करना है। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।